गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में addition of more than two numbers बताया था, तो आज मैं आपको स्टोरी सम्स सॉल्व करके बताऊंगी विद स्टेटमेंट। ओके, यहाँ देखिए मैंने स्टोरी सम्स लिखा है। ये स्टोरी सम्स आपके बुक के एक्सरसाइज के हैं, तो आज मैं इन्हें सॉल्व करूंगी। सो let's start. पहले हम इन स्टोरी सम्स को पढ़ेंगे, उसके बाद समझेंगे, उसके बाद विद स्टेटमेंट सॉल्व करेंगे। ओके, पहले हम रीड करते हैं। Question number 1, Sunny sold 354 pizzas on Saturday and 264 pizzas on Sunday. How many pizzas did he sell on these two days? तो यहाँ पे बताया गया है कि सनी ने सैटरडे को 354 पिज्जाज बेचा, सोल्ड किया, और संडे को उसने 264 पिज्जाज सेल किया, ओके, बेचा। तो यहाँ पूछा जा रहा है how many pizzas did he sell on these two days. तो यहाँ हमें फाइंड करना है कि सनी ने ये दोनों दिन सैटरडे और संडे को मिला के कितना पिज्जा उसने सेल किया। ओके, सैटरडे को जितना उसने सेल किया और संडे को जितना सेल किया, टोटल पिज्जा उसने कितना सेल किया दोनों दिन में। तो यहाँ पहले हम स्टेटमेंट लिखेंगे। ओके, तो हम यहाँ क्या करेंगे, ऐड करेंगे जितना उसने सैटरडे को सेल किया और संडे को सेल किया, दोनों को ऐड करेंगे। पहले हम यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेते हैं। नंबर ऑफ पिज्जाज, यहाँ मैं नंबर को शॉर्ट में लिख रही हूँ। Okay, number of pizzas sold on Saturday. Okay, Saturday को कितना पिज्जा सेल हुआ, 354, तो इसे हम यहां लिखेंगे। अब हम नेक्स्ट स्टेटमेंट लिखेंगे, number of pizzas sold on Sunday. Sunday को कितना सेल हुआ, 264, तो इसे हम यहाँ इसके नीचे लिखेंगे। तो सैटरडे को जितना पिज्जा सेल हुआ और संडे को जितना सेल हुआ, इसे हम अब ऐड करेंगे। ओके, वंस प्लेस से हम ऐड करेंगे। Four plus four eight, five plus six eleven. तो इलेवन टू डिजिट नंबर है तो हम क्या करेंगे, वन यहाँ राइट करेंगे और one carry over. One plus three four, four plus two six. तो ये हमारा ऐड करने पे आंसर है सिक्स हंड्रेड एटीन। तो ये हमने क्या फाइंड किया है, total number of pizza sold in two days, ये हमने फाइंड किया है। तो यहाँ पे हम स्टेटमेंट भी राइट कर लेंगे। Total number of pizzas sold in two days, ये है सिक्स हंड्रेड एटीन। तो सैटरडे को जितना सनी ने सेल किया और संडे को जितना सेल किया उसने हमने ऐड कर दिया। तो सनी ने सैटरडे और संडे दोनों दिन मिला के सिक्स हंड्रेड एटीन पिज्जाज सेल किया। ओके, तो ये था फर्स्ट स्टोरी सम हमने यहाँ सॉल्व किया। अब हम सेकंड स्टोरी सम सॉल्व करेंगे। नंबर टू, पहले इसे हम रीड करेंगे। For his daughter's birthday Mister Sharma spend rupees two thousand four hundred eight on decoration, rupees six hundred twenty five on crockery and lighting and rupees six thousand three hundred twenty on food. How much did he spend on these three items? तो यहाँ बताया गया है कि मिस्टर शर्मा ने अपने बेटी के बर्थडे पे स्पेंड किए, मीन्स खर्चा किया। ओके, तो उन्होंने कहाँ कहाँ स्पेंड किया? टू थाउजेंड फोर हंड्रेड एट रुपीज़ उन्होंने डेकोरेशन में खर्च किया। डेकोरेशन मीन्स जो पार्टी में डेकोरेशन होता है, बैलून से जो भी डेकोरेशन होता है, ओके, उनमें डेकोरेशन में उन्होंने खर्च किया। क्रॉकरी एंड लाइटिंग में उन्होंने रुपीज़ सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव खर्च किया। ओके, क्रॉकरी मीन्स बर्तन, लाइटिंग जो लाइटनिंग होता है पार्टी में, ओके, तो उसमें उन्होंने रुपीज़ सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव खर्च किया। फूड में, खाना, खाना में उन्होंने सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी खर्च किया। ओके, तो यहाँ पूछा जा रहा है how much did he spend on these three items. तो मिस्टर शर्मा ने इन थ्री आइटम्स में टोटल कितना खर्च किए, कितना टोटल मनी उन्होंने खर्च किया इन थ्री आइटम्स पे, फूड पे, क्रॉकरी एंड लाइटनिंग में एंड डेकोरेशन में। तो यहाँ पे हमें टोटल फाइंड करना है, तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। Okay, money spent on decoration, money spent on crockery and lightning and money spent on food, इसे हम ऐड कर लेंगे, तुम्हारा टोटल मनी स्पेंड आ जाएगा। Okay, on these three items. तो यहाँ पे पहले हम स्टेटमेंट लिखेंगे।
और जब भी आप स्टेटमेंट लिखोगे तो पहले आप ये देखोगे कि इन रुपीस में से कौन सा बड़ा है नंबर, ओके, कौन सा बड़ा अमाउंट है। 2408, 625 एंड 6320। कौन सा बड़ा है? 6320, ओके। तो हम किस तरीके से, अ, स्टेटमेंट लिखेंगे? डिसेंडिंग ऑर्डर में, मीन्स जो सबसे बड़ा अमाउंट होगा उसका स्टेटमेंट पहले, फिर उससे जो छोटा होगा उसका स्टेटमेंट उसके नीचे, और जो सबसे छोटा होगा उसका स्टेटमेंट लास्ट में, ओके। क्योंकि जब आप ऐड करोगे तो ऐड करने में आपका जो ये प्रॉपरली अरेंज रहेगा कॉलम में और नीट एंड क्लीन लगेगा, बड़ा से छोटा नंबर, ओके। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पहले money spent on food. Food में उन्होंने कितना खर्च किया? Rupees 6320। Next decoration में money spent on decoration 2408। तो यहाँ हम लिखेंगे 2408। Next statement, money spent on crockery, crockery and lightning, कितना उन्होंने खर्च किया था? 625। ओके, तो मिस्टर शर्मा ने क्रॉकरी लाइटनिंग में 625 स्पेंड किया, डेकोरेशन में 2408 एंड फूड में 6320। तो यहाँ हमने टोटल मनी स्पेंड यहाँ लिखा है, ओके। तो अब इसे हम ऐड करेंगे, ओके। तो अब हम ऐड करेंगे, प्लस का साइन देंगे। तो हम ऐड करते हैं, वंस प्लेस से स्टार्ट करेंगे। 0 प्लस 8 8, 8 प्लस 5 13, तो 13 टू डिजिट नंबर है, तो 13 में जो 3 वंस प्लेस पे है उसे हम यहाँ राइट डाउन करेंगे और 3 को हम यहाँ कैरी ओवर करेंगे ऊपर। 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 0 3, 3 प्लस 2 5, इसे ऐड करेंगे 3 प्लस 4 7, 7 प्लस 6 13, 13 भी टू डिजिट नंबर है तो हम 3 यहाँ राइट डाउन करेंगे और 1 carry over. 1 plus 6 7, 7 plus 2 9, तो यहाँ हमने ऐड किया है, तुम्हारा आंसर आया है nine thousand three hundred fifty three okay तो ये हमने क्या फाइंड किया है? टोटल मनी स्पेंड तो यहाँ हम लिख देंगे total money spend is equal to nine thousand three hundred fifty three okay तो यहाँ हमारा स्टोरी सम्स कंप्लीट होता है विद स्टेटमेंट तो जब भी आप आंसर फाइंड करो तो आंसर क्या पूछ रहा है, उसका भी स्टेटमेंट आप लिखोगे। ओके मैंने यहाँ पे भी लिखा है, यहाँ पे भी लिखोगे। Okay so students I hope कि आपको स्टोरी सम समझ में आया विद स्टेटमेंट तो, तो आप इसी तरीके से स्टोरी सम्स को विद स्टेटमेंट राइट डाउन करोगे एंड प्रॉपरली अरेंज करोगे उसे डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबर्स को तब उसे ऐड करोगे। ओके तो आप इसी तरीके से अपने बुक के एक्सरसाइज के स्टोरी सम्स को सॉल्व करोगे। Thank you.